Hello guys, welcome to my channel foodie Hari vlogs. तो दोस्तों, आप पहुंच चुके हैं हमारे real college life series के एपिसोड नंबर थ्री में। तो दोस्तों, पहले तो मैं आप सभी का, जिन्हों जिन्होंने मेरा एपिसोड वन और टू देख लिया है, उनका मैं बहुत ज़्यादा thank you करना चाहूँगा, क्योंकि आपका, आपने जो देखा है मुझे सब कुछ पता चल जाता है क्रिएटर स्टूडियो में। काफ़ी इम्प्रूवमेंट है हमारे वॉच आवर्स में, चलो बढ़िया है। तो दोस्तों, आज हम कुछ हटके करेंगे। देखो दोस्तों, एक बात नोट कर लीजिए। तो दोस्तों, कुछ बात याद आ गई थी। तो दोस्तों, आज का हमारा कंटेंट जो रहेगा वो उनके लिए ज़्यादा बेनिफिट रहेगा जो कि कॉलेज के एस्पिरेंट्स हैं, मतलब जो अभी प्लस टू कर रहे हैं या छोटी क्लासेस में हैं, उनको जानना है, उत्सुकता है कि आखिर जब हम कॉलेज में एंटर होंगे तो हमारे साथ कैसा एनवायरनमेंट रहेगा हमारा, हमारे को। इसके लिए दोस्तों आज का कंटेंट जो हमारा रहेगा उसमें सिर्फ एक ही आइटम रखी है हमने, जो कि है जो कि है अभी बताएंगे हम आपको। तो दोस्तों, कंटेंट हमारा रहेगा questionnaire of a college aspirant, questionnaire of a college aspirant. इसके लिए दोस्तों हमने कुछ आठ क्वेश्चंस रेडी किए हैं जो कि एक कॉलेज एस्पिरेंट के हो सकते हैं। उसमें से अब क्या हमें कैसे आंसर देते हैं हम ये देखते हैं। दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ, अभी आते हैं। तो दोस्तों हमारा आज का जो क्वेश्चन रहेगा उसमें आठ क्वेश्चंस हैं। इसमें क्या होगा, लोअर लेवल के क्वेश्चन से एडवांस लेवल तक के क्वेश्चंस हम लेंगे। आज का जो हमारा वीडियो होगा, एपिसोड थ्री होगा, ये स्कूल, इंस्टीट्यूट, कॉलेजेस, चाहे कोई भी कॉलेज हो, जो आखिरी के कुछ क्वेश्चंस हैं चैलेंज तक कर सकता है, उनको चैलेंज तक कर सकता है। और कुछ कॉलेज कॉलेज के रिलेटेड ही सारे क्वेश्चंस रहेंगे, पर कुछ एक दो क्वेश्चंस ऐसे भी हैं, चलो एक तो है ही है जो कि लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखा जाएगा, टच है लॉ का उसमें। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपसे कुछ पुराने एपिसोड्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। एक्चुअली हम वीडियो छोटे से छोटी बनाने की शूट करेंगे, तो जुड़े रहिए। पुराने एपिसोड वन और टू आपने देखा, आपको अच्छा ही लगा होगा, पूरी कोशिश किया हमने। तो दोस्तों अच्छा लगा ना लगा हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, motivate कीजिए, subscribe कर लीजिए चैनल को, अपने पेरेंट्स के फ़ोन से करिए, अपने ब्रदर सिस्टर को के फ़ोन से भी कीजिए।
और कमेंट कीजिए। चलिए अब बढ़ते हैं हमारी क्वेश्चन की तरफ, बहुत मज़ा आने वाला है। और उनको ज़रूर आज का वीडियो फॉरवर्ड कीजिए जो कि कॉलेज में आगे बढ़ने वाले हैं, जो कि कॉलेज में एडमिशन लेने वाले हैं, उनका क्या ख्याल है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन, आज का हमारा क्वेश्चन नंबर वन, मैं दूसरे फ़ोन से क्वेश्चन उसमें लिखे हैं, उससे पढ़ पढ़ कर आपको क्वेश्चन सुनाऊंगा, आंसर मैं अपने आप से दूंगा, जो जो मेरे दिमाग में आएगा वैसा वैसा मैं आप तक पहुंचाऊंगा, एकदम ट्रुथ होगा बिल्कुल, हम कुछ मिलावट नहीं करेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन हमारा ये रहेगा। Question number one is, can we use mobile in the corridor and classrooms. तो दोस्तों ये हमारा आज का क्वेश्चन नंबर वन है, ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन है। दोस्तों आपको लगेगा ये कैसा क्वेश्चन हुआ, लेकिन दोस्तों ये क्वेश्चन वही है जो मैंने अपने प्रोफेसर से किया था, जिन्होंने मेरा एडमिशन करवाया था मेरे कॉलेज में। तो दोस्तों हमें लग सकता है कि ये अजीब सा क्वेश्चन है, लेकिन उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कि एक कॉलेज एस्पिरेंट है। तो दोस्तों इसमें मेरा आंसर ये रहेगा, इस क्वेश्चन के ना दो पहलू हैं। फर्स्ट तो ये होगा कि ध्यान से समझिए इस चीज़ को, आपकी क्लास चल रही है, ठीक है, अब कॉलेज का टाइम है तो बुक्स की अवेलेबिलिटी कई बारी नहीं भी होती। अब ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो कभी-कभी ऐसा भी होगा आपके साथ कि आपको टीचर्स कहेंगे कि आप इस, अगर इस स्टूडेंट के पास बुक है उससे क्वेश्चन की फ़ोटो ले लीजिए और अपने मोबाइल में खोल लीजिए, तब आपका फ़ोन चलाना एक बिल्कुल ऑफिशियल रहेगा, वैलिड रहेगा। और आप दूसरा, इसका दूसरा पार्ट है, कॉरिडोर में आप चला सकते हैं। जी आप कॉरिडोर में चला सकते हैं, आपको कोई रोकने वाला नहीं है। स्कूल लाइफ बहुत जी ली, बहुत, चलो ठीक है जैसी भी थी, है ना। अब आगे बढ़ चुके हैं हम। Yes we can use mobile in the corridors and classrooms, but not in that classrooms जहाँ अलाउड नहीं है। अब एकदम शांत क्लास चल रही है, टीचर्स पढ़ा रहे हैं, प्रोफेसर पढ़ा रहे हैं, आप बीच में पीछे फ़ोन चला रहे हो, आपको डांट पड़ सकती है। लेकिन अगर आप किसी से परमिशन लेकर क्वेश्चन देख रहे हैं, उसको आंसर को सॉल्व कर रहे हैं, तो ऑफिशियल है, तब आपको कोई टीचर कुछ नहीं कहेगा। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। ये भी क्वेश्चन ऐसा रहेगा कि कई बच्चों को लगेगा कैसा क्वेश्चन है, लेकिन ऐसा है और कई कॉलेजेस में ये लागू भी होता है। Is there any dress in the colleges?
दोस्तों, कई कॉलेजेस, कई नहीं बहुत कम, एक्चुअली ओनली मैं कहूँगा five to ten percent colleges ही होंगे जिनकी अपनी कोई ड्रेस होगी। मैं तो कहता हूँ शायद उससे भी कम होगा। कॉलेजेस में कोई ड्रेस नहीं होती। यही क्वेश्चन मैंने भी अपने प्रोफेसर सर से किया था जिन्होंने मेरा एडमिशन करवाया था कि सर हमारे कॉलेज में कोई ड्रेस वगैरह तो नहीं है, हम फ़ोन वगैरह चला सकते हैं। उन्होंने कहा था कोई आ, क्या कहते हैं उसको, प्रोहिबिशन नहीं है, आप अपने फॉर्मल मतलब कुछ भी और डाल सकते हैं, जीन्स डालिए, शर्ट डालिए, बाकी कोई कलर की वो नहीं है कि जो मर्ज़ी डालिए। There is not any dress in most of the colleges, हम कहेंगे मोस्ट ऑफ द कॉलेजेस। तो चलिए हम दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर बढ़ते हैं। सो दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन जो होगा वो टीचर्स प्रोफेसर्स के रिलेटेड होगा। अब देखते हैं इसमें मेरा क्या एकदम से आंसर निकलता है कैमरे के सामने। क्वेश्चन थ्री पढ़ते हैं हम। How is the behaviour of the teachers public principal in the college as compare to school staff. तो दोस्तों, टीचर्स पर उंगली प्रोफेसर्स पर नहीं उठी, नहीं उठाने देंगे हम, क्योंकि बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता, होता भी है नहीं भी होता, अभी आप हमारे विस्तार के आंसर में समझ लेंगे। तो दोस्तों, टीचर्स का बिहेवियर, प्रिंसिपल का बिहेवियर, दोस्तों कोई फ़र्क नहीं है। जिस तरह हमारे को स्कूल में पढ़ाया जाता है ना, वैसे ही कॉलेज में भी पढ़ाया जाता है। पर यह है, स्कूल में हमारे को ईच एंड एवरी क्वेश्चंस करवाया जाता है, यहाँ पर हमारे को मेन मेन करवा दिए जाते हैं, उसके बाद खुद करने होते हैं। डाउट्स आएंगे वो आपको टीचर अवश्य समझाएंगे, ज़रूर समझाएंगे। और अगर बिहेवियर की बात की जाए, बिहेवियर में कोई बदलाव नहीं है, बिल्कुल फैमिली पेरेंटल बिहेवियर रहता है उनका। अभी तक तीन साल में मुझे किसी टीचर से कोई डांट नहीं पड़ी है। मेरे क्लासमेट्स लाबू भाई यहीं बैठे हैं, आप जानते हैं, अगर लाबू भाई को नहीं जानते एपिसोड वन को प्लेलिस्ट से देख लीजिए, वहाँ आपको लाबू भाई का इंट्रोडक्शन मिल जाएगा। अभी तक मुझे कोई डांट नहीं पड़ी तीन साल में। आगे आशा करते हैं कि नहीं पड़ेगी, और ये भी आशा करते हैं कि आप तंदुरुस्त हो गए। वीडियो के शुरुआत में हम आपसे मुलाकात में ये करना शायद भूल गए थे। तो the behaviour of the teachers principal in the college is same, more likely to school, मतलब कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सब टीचर अच्छे होते हैं। जैसे स्कूल में होता था वैसे ही अभी भी वैसे ही आपको टीचर्स मिलेंगे। तो ये कुछ बच्चों के क्वेश्चंस होते हैं जो उनको लगता है पता नहीं केड़े हिटलर टीचर्स मिल जाएंगे, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं होता। सब टीचर बहुत अच्छे हैं, सब नाइस नेचर के होते हैं, पढ़ाते हैं, एंजॉय भी करते हैं टीचर्स। कभी हमने कह दिया मैम हमने लेक्चर नहीं लगवाना, तो कहेंगे बच्चे जाओ मस्त करो, कैंपस में जाओ, क्लास में कोई नहीं दिखेगा। सॉरी टीचर्स। <laughs> अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। ये ये तो काफ़ी बच्चों का होता है question, with whom I can do friendship, seniors, my companions और विद जूनियर्स। वाह वाह वाह, क्या क्वेश्चन निकला।
तो दोस्तों, बढ़ते हैं इसके आंसर की ओर। दोस्तों, इसमें मैं आपको क्या आंसर दूँ? पूरा कॉलेज ही आपका दोस्त होगा, विद इंक्लूडिंग टीचर्स। ऐसा कुछ नहीं है कि टीचर्स सोचते हैं कि हम पता नहीं काफ़ी हाई लेवल के हैं, नहीं। चलो टीचर्स का अपना एक स्टेटस होता है, लेकिन स्टूडेंट्स में आप चाहे आपके सीनियर हों, आपके चाहे कंपेनियंस हों, आपके चाहे जूनियर्स हों, सब आपके दोस्त होते हैं। अब हम हैं, हमारा पर्सनल एक्सपीरियंस सुनिए, हम कॉलेज में एंटर होते नहीं हैं, बस में बैठते नहीं हैं, हमारे दोस्त जूनियर्स फर्स्ट ईयर के हमारे से आजकल वो चलता है ना, आ, वो ऐसे ऐसे करते हैं अपना, उसे क्या कहते हैं, आप पहले तो हैंडशेक होता था, कोविड के बाद ऐसा चल पड़ा था, इसे कहते हैं शायद बीट बॉक्स कहते हैं शायद, ऐसे ऐसे मुक्का मारते एक दूसरे के हाथ पर। कई होते हैं शरारती जो दो जोर के मारते हैं, कई होते हैं जो चलो हेलो हाय के उससे मारते हैं, उस नज़रिए से मारते हैं। सो दोस्तों, इसका कहने का मेरा मतलब ये था इस क्वेश्चन में कि सभी आपके दोस्त हो सकते हैं, चाहे जूनियर हो, चाहे सीनियर हो, चाहे कंपेनियंस हो। ऐसे कुछ नहीं है कि वो भी आपको इक्वली ट्रीट करते हैं, ऐसी कुछ बात नहीं है। आप उनसे हेल्प ले सकते हैं, बहुत फ़ायदा है दोस्ती का, बहुत फ़ायदा है फ्रेंडशिप का। आप कॉरिडोर से निकल रहे हैं, आपके दोस्त आपको मिलें, हाय हेलो करें, बहुत अच्छा लगता है, हमें भी करते हैं। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ, जो कि एक बड़ा ख़तरनाक क्वेश्चन है। इसी को मैं कह रहा था कि ये हो सकता है लॉ के रिलेटेड। चलिए बढ़ते हैं। Do seniors will do ragging with us? Do seniors will do ragging with us? No, seniors can't do ragging with you, it's an offence. अब तो आजकल जहाँ देखो हमारे कॉलेज में तो एंटर करते ही लिखा हुआ है से नो टू रैगिंग। आपको पता है अगर रैगिंग हो जाए ना किसी स्टूडेंट की, अगर वो कंप्लेंट कर दे डिपार्टमेंट में, I think दो साल के प्रिजनमेंट है उसको, टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का उसको फ़ाइन भी है और उसको पे करना ही होगा। अदालत में केस चल सकता है पूरा। और इसके और अगर केस चल पड़े तो उसके बहुत सारे पहलू हो जाते हैं। अब वो किस किस की बात करें यहाँ पर, इसलिए आपको सीधा सीधा कहा जाता है ना आप किसी जूनियर की कीजिए और सीनियर से डरिए मत, फ़ायदा पूरा लीजिए। यही है हमारे क्वेश्चन का आंसर। कोई आपकी कोई रैगिंग नहीं कर सकता। अगर कोई आपकी रैगिंग करे, हमारे को कमेंट में बताइए, हम आपकी पूरी सहायता करेंगे, हम बहुत ज़्यादा सहायता करेंगे आपकी। बस आप हमारे को कमेंट में लिख दीजिएगा कि मेरे साथ रैगिंग हुई है, अपनी डिटेल्स बताइए, फिर हम आगे बात करते हैं आपसे। जुड़े रहिए। अब क्वेश्चन नंबर हम बढ़ते हैं सिक्स की ओर। ये जो क्वेश्चन है ये हमें बताया लाऊ भाई ने कि आप ऐसा कोई क्वेश्चन पूछिए।
दोस्तों, बहुत अच्छी हवा चल रही है। वाह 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 वाह, मज़ा आ रहा है। तो दोस्तों, हमारा क्वेश्चन है how much is the pressure of studies as compared to school दोस्तों, इसमें भी मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। इसमें इसका जितना आपका स्कूल का सिलेबस होता था ना, उसी हिसाब से ही आपका अभी का सिलेबस बनाया जाएगा। ये नहीं कि आपको कुछ और ही दुनिया से सिलेबस ला के दे दिया जाएगा। नहीं, सेम ही सिलेबस रहता है, बल्कि आपका सिलेबस कम हो जाता है। बस एक जैसी आपकी स्ट्रीम होगी, वैसी आपको स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट्स मिल जाएँगे। कॉस्ट अकाउंटिंग, मैनेजमेंट अकाउंटिंग, उसके पार्ट्स आएँगे हर साल में। तो डरिए बिल्कुल मत, बस हार्ड वर्क कीजिए। हमारा समय तो कोविड ने निकाल दिया, इससे हमारा ध्यान थोड़ा भटक चुका है। पर आप अभी आने वाले समय में आशा करते हैं कोविड जी थोड़ा दूर ही रहें। चलो जैसा भगवान को भाई वैसा होना चाहिए। तो there is not any much pressure in the college of studies. English ठीक थी ना? रिवाइंड करके देख लीजिए। एक्चुअली हम कोई बहुत बड़े ब्लॉगर तो है नहीं, कोई एपिसोड बनाने वाले तो है नहीं। अभी हम सीख रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। आप जुड़े रहिए हमारे साथ, हमारे को मौका दीजिए। हमारी जो गलतियाँ हैं, जितनी भी हैं हमारी गलतियाँ, उनको आप नज़रअंदाज कीजिए। हमारे को करेक्शन में बताएँ, हमारे को बताएँ कि हम क्या इम्प्रूवमेंट आ सकते हैं। तो हम बढ़ते हैं हम आज के लास्ट के कुछ क्वेश्चंस की तरफ। ये लास्ट के दो क्वेश्चन रहेंगे और ये है जहाँ पर आपको दिमाग लगाना है कि आपका कॉलेज कैसा रहेगा। ये इसमें मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। तो क्वेश्चन है हमारा, ये कॉलेज, ये किसी भी इंस्टीट्यूट, चाहे कोई स्कूल ही क्यों ना हो, किसी छोटे एरिया का हो, चाहे किसी रूरल एरिया का हो, अर्बन का हो, या कोई मान लीजिए आप कोई इंस्टीट्यूट हो, जैसे बड़े बड़े हैं आजकल कितने इंस्टीट्यूट्स हैं वहाँ की। चलो क्वेश्चन पढ़ते हैं, उसके बाद आपको पता चल ही जाएगा। ये दो क्वेश्चंस हैं। How are the electricity conditions of the colleges. इसमें मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा। इसमें मैं ये कहना चाहूँगा, मतलब इसके आंसर में कुछ नहीं कहना चाहूँगा। इसमें जैसे क्वेश्चन में देते हैं ना हिंट, मैं उसमें वैसा क्वेश्चन, मैं उसमें वैसा आंसर देना चाहूँगा कि hint for a good college, आपका कॉलेज अच्छा है या नहीं ये आप खुद तय करेंगे इस बेसिस पर। देखिए, कॉलेज में कट लगना कोई बड़ी बात नहीं है, एक स्वाभाविक बात है, हो सकता है ऐसा, इसमें कुछ बुरी बात नहीं है, हो सकता है। जैसे भी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, बिजली विभाग में अगर कोई कट लग गया है तो उसको हम नहीं रोक सकते। हाँ, ज़्यादा लग कटे, ज़्यादा कट लगे, सॉरी, तो आप वहाँ जाकर बात कीजिए कि वर्किंग कंडीशन हमारे को टीचर्स के लिए अच्छी करनी है और स्टडिंग कंडीशन बच्चों के लिए। तो चलो वो बात अलग है। अगर कभी कट लग जाए तो कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये। क्या है रिस्पॉन्सिबिलिटी?
कि वो तुरंत तुरंत अपने कॉलेज का जो जनरेटर है ना, उसको ऑन करे। ये नहीं कि बच्चे चार चार, पाँच पाँच लेक्चर से पसीने में बैठे हुए हैं, टीचर्स बेचारे पढ़ा नहीं पा रहे हैं, उनकी उनकी टीचर्स की वर्किंग कंडीशंस अच्छी नहीं है और स्टूडेंट्स की स्टडिंग कंडीशंस अच्छी नहीं है। ऐसा अगर आपका कॉलेज ऐसा नहीं करता, साथ के साथ जनरेटर नहीं यूज़ करता, यूज़ में लाता, तो आपका कॉलेज ठीक नहीं है। उसके मैनेजमेंट तक बात कीजिए आप, क्योंकि राइट ऑफ एम्प्लॉयज़ होते हैं, बहुत सारे फंडामेंटल राइट बन चुके हैं अमेंडमेंट्स के साथ, तो अपने राइट्स पर ध्यान दीजिए दोस्तों। मैं अभी एक फुल वीडियो लेके आऊँगा बहुत जल्दी अपने legal rights legal rights fundamental rights के रिलेटेड एक बहुत जल्दी वीडियो आने वाली है। चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, शायद बहुत जल्दी वीडियो आएगी आपकी, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। उसमें आपको अपने राइट्स के बारे में पता चलेगा। ये आपका एक राइट है, आप कॉलेज में कंप्लेंट कर सकते हैं, आप मैनेजमेंट तक बात कर सकते हैं, ऊपर से टॉप लेवल तक बात कर सकते हैं। इसमें आप खुद ही तय कर सकते हैं आपका कॉलेज अच्छा है या कैसा है, ये आप ही बताइए, इसमें मैं कुछ नहीं कहना चाहूँगा, मैं अपना रिप्लाई दे चुका हूँ। लास्ट क्वेश्चन, ये भी थोड़ा वैसे ही है, how are the conditions of the washrooms. दोस्तों क्वेश्चंस तो बहुत सारे हैं, पर ये हमने थोड़े से लिए हैं। How are the conditions of the washrooms, यहाँ पर भी मैं यही कहना चाहूँगा, अपने आप जो दिमाग लगाना है लगाइए आप। अगर आपके कॉलेजेस में क्लीनिनेस प्रॉपर नहीं है, वाइपर प्रॉपर नहीं लगता टाइम टू टाइम, या फिर कॉलेज आपके जहाँ हैंड वॉश करते हैं वहाँ अगर डिटॉल का सैनिटाइज़र नहीं है या फिर कोई और सैनिटाइज़र नहीं है, और बताते हैं मिरर क्लीन नहीं है, जो जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं वॉशरूम के वो अगर साफ़ सुथरे नहीं हैं, तो दोस्तों ख़तरे वाली बात है, अपने मैनेजमेंट से बात कीजिए। इसमें जर्म्स पैदा होते हैं और ये सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक है। दोस्तों बात कीजिए अपनी मैनेजमेंट से। अगर ये आपको तब बात करनी है जब आप कॉलेज में आ चुके होंगे। अगर अगर आपका सब कुछ है जैसे मैंने बताया अभी कि क्लीनिनेस है, डिटॉल है और वो सब है, तो फिर आपका कॉलेज नंबर वन है। क्योंकि ये ऐसी ऐसी चीज़ें हैं ना दोस्तों, ये तीन चार चीज़ें ऐसी हैं कि इलेक्ट्रिसिटी, ये सब बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है स्टूडेंट्स के कॉलेज के। कई मिलते हैं हमारा कॉलेज ऐसा है, हमारा कॉलेज ऐसा है, और कई इतनी तारीफ़ करते हैं कि इतना क्लीनिनेस है। आपकी कॉलेज की जितनी गुडविल है ना वो आपके बच्चे ही बना सकते हैं। अगर बच्चे खुश नहीं होंगे, टीचर्स खुश नहीं होंगे ना, सॉरी आपका कॉलेज किसी क्या बोलूँ कोई तरक्की नहीं कर पाएगा अगर स्टूडेंट्स ही मोटिवेटेड नहीं रहेंगे, उनको अच्छा नहीं लगेगा कॉलेज। तो दोस्तों आज के हमारे ये कॉलेज जो एस्पिरेंट्स हैं, बच्चे जो प्लस टू कर रहे हैं, उनसे छोटे हैं जिन्होंने कॉलेज में आना है, उनके लिए वीडियो थी, उनके लिए भी थी जो कॉलेज में है, क्योंकि वो जो लास्ट के तीन चार क्वेश्चन हैं उस उससे वो बहुत कुछ क्या कहते हैं गेन कर सकते हैं, अपने मैनेजमेंट से बात कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का एपिसोड हम यहीं पर एंड करते हैं।
आज का एंड करते हैं हम। और अब एपिसोड थ्री से एपिसोड फोर तक जाने के लिए हमारे इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए दोस्तों, सब्सक्रिप्शन होता क्या है, ये इसमें कोई पैसा तो लगना नहीं होता। सब्सक्रिप्शन, सब्सक्राइब का भाव ये सिर्फ इतना होता है कि जो हमारे चैनल की ऑडियंस है, जो हमारा देख रही है, वीडियो देख रही है, वो हमारी ऑडियंस है। बस सब्सक्राइब का बटन दबाकर आपको हमारी ऑडियंस में तो ऐड होना है, इसमें क्या कौन सा कोई पैसा लग रहा है। तो दोस्तों हमारे चैनल को वन के सब्सक्राइबर तक लेकर जाइए, one thousand subscriber, two two hundred above तो हो ही गए हैं। सो जुड़े रहिए, हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, कमेंट कीजिए, कुछ और इम्प्रूवमेंट्स के लिए भी कमेंट कीजिए कि क्या इम्प्रूव हो सकता है। एपिसोड फोर बहुत जल्द आएगा। एपिसोड फाइव दोस्तों, इसके बारे में मैं क्या बताऊँ, ये ऐसा एपिसोड बनाने जा रहा हूँ जो कि कॉलेज के बच्चों के लिए होगा। चलो आगे जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए तो होगा ही, जो कॉलेज में है ना उनके लिए भी बहुत एक अच्छा एपिसोड रहेगा। इसमें काफ़ी कुछ पता चलेगा, अभी नहीं बताऊंगा वरना मज़ा नहीं ना रहेगा वो। इसमें ये छोटी वीडियो भी हो सकती है, बड़ी भी, टाइम टू टाइम पता चलेगा दोस्तों। सो इसमें काफ़ी हम अच्छा कंटेंट दे रहे हैं, इसका प्लान बन चुका है। तो बस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, bell icon दबा दीजिए। मिलेंगे फिर बहुत जल्द। आज का एपिसोड कर दीजिए लाइक, अभी कर दीजिए लाइक, सब अपने जो दोस्त हैं आसपास के, पेरेंट्स के फ़ोन से उन सब्सक्राइब कीजिए और सबको शेयर कीजिए, और एस्पिरेंट्स को तो ज़रूर कीजिए क्योंकि ये वीडियो है ही खासकर उनके लिए। दोस्तों यही हम आपसे जुदा लेते हैं, जुदाई कहते हैं ना,
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
नहीं चलो छो, हम मिलते हैं अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में एपिसोड फोर में। सो जुड़े रहिए। गलतियां बहुत हुई हैं, मुझे पता है कंटेंट कैसा है कैसा नहीं, सब कुछ बताइए वीडियो में। बुरा कमेंट होगा डिलीट नहीं करूँगा, इम्प्रूव करने की पूरी कोशिश करूँगा। बस आप जुड़े रहिए। चलो चलो दोस्तों, अब क्या करना है एंडिंग मुझे नहीं पता कैसे बोलना है। लव भाई बताइए कैसे एंडिंग करूँ। लव भाई कह रहे हैं कैमरे पे ऐसे हाथ रख दो, चलो ठीक है। ओके दोस्तों बाय बाय, सब्सक्राइब कर दीजिए, और कुछ नहीं चाहिए हमें, हमसे जो नॉलेज मिल सकती है आप ले लीजिए। बहुत जल्दी हम आपके फंडामेंटल राइट्स के रिलेटेड वीडियो ज़रूर लाएंगे। Okay bye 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 and bye.